हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। और हमने english literature grade 1 के लिए जो आपका फर्स्ट नॉवेल है फिक्शन के अंदर pride and prejudice, इसको हमने स्टार्ट किया था। आपने वो वीडियो देखा होगा, अगर नहीं देखा हो तो अगर आप यूट्यूब पे इसे देख रहे हैं तो ऊपर आई बटन आ रहा होगा, वहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं, है ना। इसमें हमने पढ़ा था कि जो pride and prejudice है, ये जो नॉवेल है ये जेन ऑस्टिन ने लिखा है, 1813 में लिखा है, है ना। और भी इसके अभी हमने लास्ट वीडियो में कहानी को डिस्कस किया था, है ना। इस जो ये pride and prejudice है, जेन ऑस्टिन है, इन सब के बारे में भी हम आगे डिस्कस करेंगे, एक एक कैरेक्टर के बारे में अलग से डिस्कस करेंगे, ठीक है। पूरा अच्छे से पढ़ना पड़ेगा क्योंकि डीप में पूछा जाएगा, केवल आप ऊपर ऊपर से पढ़ लो उससे काम नहीं चलेगा, ठीक है। तो उसको भी आगे हम डिस्कस करेंगे। अभी हम केवल जो नॉवेल है उसे पढ़ रहे हैं कि उसमें क्या कहानी है। इसके बाद में हमने पढ़ा था नॉवेल ऑफ मैनर्स क्या होता है। फिर हमने पढ़ा था कि जो डर्सी है उनको कहा गया था प्राइड इस कहानी में, और जो एलिजाबेथ है उनको prejudice. prejudice का मतलब होता है पहले से ही अनुमान लगाना। प्राइड का अर्थ होता है कि कहीं ना कहीं एरोगेंट होना, है ना, सुपरसीलियस होना, प्राउडी, पॉम्पस। तो ये किसको कहा गया था? मिस्टर डर्सी को। ये इस कहानी में प्रोटैगनिस्ट है, ये भी इस कहानी में प्रोटैगनिस्ट है, मतलब हीरो हीरोइन है, है ना। और जो एलिजाबेथ है ये prejudice, prejudice का मतलब क्या होता है? पूर्वानुमान लगाना, पहले से अनुमान लगाना। इस इनके मन में कहीं ना कहीं दया भी होती है, है ना। आगे बढ़ाते हैं। इसमें हमने स्टोरी के बिगिंस में जो फेमस लाइन जो कि आपसे पूछी जा सकती है वो भी मैंने आपको बताई थी। और इसके बाद ये है Bennet family. Bennet family में मिस्टर बेनेट, मिसेस बेनेट, उनकी 5 बेटियां, है ना, ये सब इसमें होते हैं। और वहाँ पर जैसा कि मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि मिसेस बेनेट चाहती है कि उनकी बेटी की शादी किसी एक अच्छे घराने में हो जाए, तो वहाँ पे एक जगह होती है, है ना, जो ये रहते हैं कहाँ पे, लैंगबर्न में, है ना। ये लॉन्गबर्न में एक जगह होती है, वहाँ पर ये रहते हैं, गाँव है। और इसके बाद हमने आगे बढ़े थे कि इनकी 5 बेटियों के बारे में डिस्कस किया था, है ना। और ये सब पुराने वीडियो का बता रहा हूँ, ठीक है। मिस्टर बेनेट, मिसेस बेनेट के बारे में हमने डिस्कस किया था। उसके बाद में ये पांचों बेटियों के बारे में हमने डिस्कस किया था। उसके बाद कहानी शुरू होती है एक पार्टी से जो कि नेदरफील्ड पार्क में होती है, है ना। मिस्टर बिंगले और उनके दोस्त डर्सी जो वहाँ पर मिलते हैं। जो बिंगले है वो डर्सी को बोलते हैं कि भाई डर्सी जो होते हैं वो जैन जो एलिजाबेथ की बड़ी बहन है वो उनको पसंद करते हैं, है ना। और मिस्टर डर्सी को बोलते हैं कि भाई तुम भी जो वो एक लड़की बैठी हुई है अच्छी सुंदर है, डांस कर लो। बोले कि मुझे नहीं लगता सुंदर है, मेरे लायक नहीं है। तो ये सुन लेती है एलिजाबेथ और वहाँ पे इससे कहीं ना कहीं लगता है कि कितना घमंडी आदमी है, और ऐसे करके कहानी आगे बढ़ती है, है ना। और उसके बाद में इन दोनों की मुलाकात मतलब वहीं पर पार्टी में ही होती है। तो हमने इसमें काफ़ी कुछ चीज़ें पढ़ी थी, आप लास्ट वीडियो ज़रूर देखना, है ना, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा अगर वापस से मैं बताने लग जाऊँगा तो। इसके बाद में ये देखिए, ये जो मिस्टर बिंगले है ये अपने मिस्टर डर्सी को बोलते हैं कि एलिजाबेथ है, डांस वांस करो, तो वो मना कर देते हैं। और ये एक कोटेशन है जो कि एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है, है ना, कोटेशन बहुत आते हैं। इसके बाद में आगे बढ़ाते हैं और यहाँ से अब देखिए जो कहानी शुरू होती है जो हमने लास्ट छोड़ा था, उसके बाद मिस्टर कॉलिंस। अब मिस्टर कॉलिंस कौन है मैं आपको इनके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ, है ना। मिस्टर कॉलिंस जो है ये एक pompous, generally idiotic clergyman who stands to inherit Mister Bennet's property. ये जो मिस्टर कॉलिंस जो होते हैं ना, ये अब नया एंटर हो गया है, मतलब कैरेक्टर। ये क्या होता है कि वो जो मिस्टर बेनेट, मिसेस बेनेट, उनकी जो फैमिली है, अब उनमें होती है 5 लड़कियाँ, ठीक है। अब कोई वारिस तो होता नहीं है, तो वारिस नहीं होता है तो इस इंसान की एंट्री होती है, याद रखिएगा, मिस्टर कॉलिंस। अब ये क्या करते हैं कि ये किस टाइप का आदमी होता है, ये पॉम्पस, पॉम्पस वर्ड याद रखिएगा, आपके एग्जाम में भी आ सकता है। पॉम्पस का मतलब जो होता है ना, ये होता है प्राउडी। ये आपके ग्रामर में आ सकता है सिनोनिम के अंदर। इसको हम सुपरसिलियस भी बोलते हैं, supercilious, the person who is pompous in style manner, उसको हम सुपरसिलियस बोलते हैं, है ना। इसके अलावा इनको आप मैग्नीलोक्वेंट भी बोलते हैं, ऐसे इंसान को मैग्नीलोक्वेंट, ऐसे इंसान को हम बोलते हैं ग्रैंडिलोक्वेंट, ठीक है। ये सारे इसके सिमिलर वर्ड है। प्राउडी जिसको थोड़ा सा घमंड होता है। तो ये जो इंसान होता है ना, ये बेनेट की जो प्रॉपर्टी होती है, अब 5 लड़कियां हैं, 5 लड़कियां हैं तो अब वारिस कौन, तो ये वारिस बनने के चक्कर में होता है, ऐसा रहता है मतलब मामला। तो Mister Collins own social status is nothing to brag about, but he takes great pains to let everyone and anyone know that Lady Catherine de Bourgh. देखिए लेडी कैथरीन जो होती है, है ना, ये आपने देखा होगा जो आगे मिस्टर डर्सी जो है, है ना, तो उनकी आंटी होती है वो कहीं ना कहीं, ठीक है। तो ये आके बोलता है यहाँ पर बेनेट फैमिली में कि जो ये कैथरीन है, मिस कैथरीन, लेडी कैथरीन, तो इन्होंने जो है मुझे डीन बना दिया है, ठीक है। अब मेरे पास सारे प्रॉपर्टी वहाँ की हो गई है, है ना। तो ये क्या करता है कि ये एलिजाबेथ को प्रपोज करता है, बोले कि मेरे साथ शादी कर लो। एलिजाबेथ मना कर देती है। तो अब इसको ये जो लेडी कैथरीन होती है ना, ये फोर्स करती है कि भैया आपको किसी से भी शादी करना पड़ेगी, मतलब हाँ ये शर्त है। तो ये एलिजाबेथ को प्रपोज करता है, लेकिन एलिजाबेथ तो मना कर देती है। तो उसके बाद में जो एलिजाबेथ की एक फ्रेंड होती है, तो ये उसको प्रपोज करता है और वो हाँ कर लेती है और उससे इसकी शादी हो जाती है। तो ये इसका रोल रहता है मतलब इसमें, है ना। आगे he is the worst combination of snobbish and obsequious, मतलब कि वही प्राउडी टाइप का होता है। और यहाँ पर ये एलिजाबेथ को प्रपोज कर रहा है, लेकिन एलिजाबेथ जो है वो मना कर देती है। तो इसकी एक सिस्टर होती है, अभी आगे आएगी, उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, ये उससे शादी कर लेता है। तो ऐसा मामला रहता है इसका, ठीक है। आगे बढ़ाते हैं। अब इसमें थोड़ा सा और देखिए आप, Mister Collins the heir to the Longbourn estate. यहाँ पर एक और चीज़ ग्रामेटिकल चीज़ आती है, ये हेयर नहीं है, है ना, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि ये एयर लिखते हैं इसको, ए से शुरू होता है, तो इसके आगे कभी आर्टिकल की ज़रूरत पड़े तो ए मत लगाइएगा, एन लगाइएगा, ठीक है। Longbourn estate visit the Bennet family, ये बेनेट फैमिली में आता है जैसे कि मैंने आपको बताया था। किस लिए आता है? With the intention of finding a wife among the five girls under the advice of his patroness Lady Catherine de Bourgh. मतलब कि लेडी कैथरीन बोलती है कि भाई तुम शादी करके आ जाओ, बस किसी से भी करो, कोई दिक्कत नहीं है, सुंदर हो बदसूरत हो चलेगी, शादी करके आना पड़ेगी। तो ये बेनेट फैमिली में आता है इस इंटेंशन के साथ कि यार अगर ये इन पांच लड़कियों में से कोई भी मेरे साथ शादी कर ले तो मेरा काम हो जाए। तो ये प्रपोज करता है एलिजाबेथ को, तो वो मना कर देती है, है ना। आगे और इसको फोर्स कौन करता है? लेडी कैथरीन, ठीक है। He decides to pursue Elizabeth. ये सोचता है कि एलिजाबेथ सुंदर भी है, प्रपोज करता हूँ, और वैसे भी मुझे जो है लेडी कैथरीन ने डीन बना दिया है तो वैसे भी हाँ कर देगी, क्योंकि वहाँ पे उस समय कैसा था कि भैया अगर कोई गरीब लड़की है और पैसा वाला है तो उससे शादी कर लो, लाइफ सेट है ना। और इसकी जो सहेली थी, किसकी, एलिजाबेथ की, वो इसी में विश्वास रखती थी कि मैं तो कहीं ना कहीं पैसे वाले शादी कर लूँ ना, मेरी ज़िंदगी बढ़िया निकल जाएगी और मुझे कुछ नहीं चाहिए। The Bennet family meet the charming army officer George Wickham. अब ये एक और व्यक्ति की एंट्री होती है, जॉर्ज विकहैम। अब जॉर्ज विकहैम कौन होता है इसके बारे में भी थोड़ा सा आपको बताते हैं। देखिए जो जॉर्ज विकहैम है ये हैंडसम, देखो आप दिख रहा होगा बिल्कुल, हाँ। अब जॉर्ज विकहैम कौन होता है इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। जॉर्ज विकहैम जो होता है ये देखिए एक handsome fortune hunting military officer होता है। Wickham's good look and charm attract Elizabeth initially. अब ये जो विकहैम होता है ये एक तरह से आप यूँ समझ लो कि जो गुलशन अपने जैसे कोई भी मूवी आपने देखी होगी तो उसमें गुलशन ग्रोवर का क्या रोल रहता है जनरली, पुरानी मूवी आपने देखी होगी, दिल वाले पिक्चर देखी होगी, उसमें एक अजय देवगन रहता है। अजय देवगन समझ लो कि डर्सी, उधर एक रहती है रवीना टंडन, वो समझ लो कि एलिजाबेथ, और इधर रहता है गुलशन ग्रोवर। गुलशन ग्रोवर का काम बोले कि मुझे सपना के संग साथ में गाना गाना है, ये डायलॉग रहता है उसमें। तो उसको सपना से प्यार नहीं होता है, उसको तो बस के सपना शादी कर लूँ, मामा वो उसमें रहता है ना एक ठाकुर, मामा ठाकुर ऐसा ही कुछ रहता है, बोले उसकी सारी संपत्ति अपनी हो जाएगी। तो इसका रोल कुछ इस तरीके से रहता है, समझ गए आप, है ना। तो ये जो होता है ना, ये वहाँ पे आता है एलिजाबेथ के पास और एलिजाबेथ को डर्सी के बारे में बताता है कि बोले वो अच्छा आदमी नहीं है, उसने मेरे साथ में धोखा किया पहले। तो एलिजाबेथ को लगता है कि हाँ यार, अब देखो होता क्या है कि prejudice, मतलब वो पहले ही अनुमान लगा लेती है कि यार ये सही आदमी नहीं है, घमंडी भी है, और इसने बेचारे इस आदमी के साथ भी धोखा करा, मतलब कि वास्तव में यार आदमी गलत है यार, जबकि वो गलत नहीं होता है, गलत ये होता है। अब वो गलत कैसे होता है आगे बात करेंगे। इसने डर्सी के साथ क्या करा, ये डर्सी की बहन के साथ में भाग गया था उसको लेके, है ना। तो ये बात तो अब ये तो उसको बताएगा तो नहीं एलिजाबेथ को, पर इसने क्या बताया, बोले वो डर्सी बेकार आदमी है, तो इसको विश्वास हो जाता है इसके ऊपर, बोले हाँ बात तो सही है क्योंकि <clears throat> मैंने भी देखा है, है ना। तो ये कैरेक्टर होता है इसका, तो ये एक तरह से विलन है, है ना, ध्यान रखिएगा कि ये हीरो नहीं है, ये विलन है। आगे बात करते हैं कि तो ये जॉर्ज विकेम जो होता है ये भी उस बेनेट फैमिली में आता है, ये एलिजाबेथ को ऐसे फंसा लेता है अपनी बातों में, है ना, और वो फंस भी जाती है, तो वो कहीं ना कहीं इससे अट्रैक्ट भी हो जाती है, बोले यार ये सही आदमी है, ऐसा, है ना। आगे बात करते हैं, देखो, who tells Elizabeth in confidence Mister Darcy horrible past action in his regards. तो वो एलिजाबेथ को कॉन्फिडेंस में ले लेता है कि भैया वो बेकार आदमी है और तुम ध्यान मत देना, तो वो समझ भी जाती है, बोले ठीक है। अब आगे बढ़ाते हैं गाड़ी को। आगे क्या होता है कि एलिजाबेथ डांसेस, एक second, Elizabeth dances with Mister Darcy at a ball where Mrs Bennet hints loudly that she expects Jane and Bingley to become engaged. अब वहाँ पे क्या होता है कि जो मिसेस बेनेट जो होती है बेनेट फैमिली में, जो चाहती है कि मेरे बेटी की शादी किसी रिच के साथ में हो जाए, तो वो वहाँ पे जो उसकी बड़ी बेटी होती है मिस जैन, तो वो जैन की शादी जो है बिंगले के साथ करने के लिए वहाँ पे वो चाहती है कहीं ना कहीं कि यार इन दोनों की हो जाए तो बढ़िया है, और वो दोनों एक दूसरे को भी चाहते हैं, जो बड़ी बेटी और बिंगले, बिंगले जो कि डर्सी का फ्रेंड है, और बड़ी बेटी जो कि एलिजाबेथ की बड़ी बहन है, समझ गए ऐसा। अब Elizabeth rejects Mister Collins marriage. Elizabeth जो होती है ना वो रिजेक्ट करती है Mister Collins marriage proposal. Mister Collins जो होता है, जो अभी आपने देखा होगा, ये रिजेक्ट कर देती है, बोले मुझे नहीं करना इस आदमी के साथ शादी। वो जो आता है ना, जो बोलता है कि लेडी कैथरीन ने मुझे डीन बना दिया है, तो उसको पसंद नहीं आता है, क्योंकि उसको तो कहीं ना कहीं वो पसंद आ गया इधर, कौन, विलन विकहम, है ना। हाँ, डर्सी तो अभी थोड़ी देर बाद फिर से आएगा। अब क्या होता है <clears throat> कि having heard Mrs Bennet words at the ball and disapproving of the marriage, Mister Darcy joins Mister Bingley in a trip to London. अब क्या होता है और आगे सुनो, and with the help of his sister convinces him not to return to Netherfield. अब इसी दौरान क्या होता है कि इधर एलिजाबेथ ने जो है अपने कॉलिन्स को मना कर दिया, उधर मिसेस बेनेट चाहती है कि मेरी बेटी की शादी, बड़ी बेटी की शादी मिस्टर बिंगले के साथ हो जाए, लेकिन उधर से जो मिस्टर बिंगले होते हैं उनकी एक बहन होती है, है ना, उनकी जो बहन होती है ना वो पता है ये वो एलिजाबेथ को भी पसंद नहीं करती है। क्यों, समझ में आ रही है आपको बात? जो मिस्टर बिंगले है, तो मिस्टर बिंगले की बहन जो होती है वो एलिजाबेथ को भी पसंद नहीं करती है, क्योंकि वो चाहती है इधर मिस्टर डर्सी को, समझ गए।
तो वो एक लेटर देती है किसको, वहाँ बेनेट फैमिली में एक लेटर पहुँचाती है जेन के पास, बोले कि हम जा रहे हैं इंग्लैंड, ठीक है, अब वापस आएंगे नहीं, हमारा इंतज़ार मत करना, ठीक है। और ये जो बिंगले हैं, ये भी बोलती है कि ये जो बिंगले हैं, ये जो डर्सी है ना, उसकी बहन से शादी कर लेंगे, तो तुम इंतज़ार मत रहना। इनका दिमाग ख़राब हो जाता है। तो Mister Darcy joins Mister Bingley, ये दोनों साथ में हो जाते हैं और ये चले जाते हैं, लंदन चले जाते हैं, है ना, लंदन चले जाते हैं, ठीक है। With the help of his sister convinces him not to return to Netherfield, और हम नेदरफील्ड कभी आएंगे ही नहीं वापस, तो हमारा इंतजार मत करना। तो a heart broken Jane visits her aunt and uncle Gardiner in London to raise her spirit, while Elizabeth's hatred for Mr Darcy grows as he suspects he was responsible for Mr Bingley's departure. अब क्या होता है कि वो जो होती है जेन, वो उसकी आंटी के वहाँ चली जाती है। इधर जो एलिजाबेथ के दिमाग में रहता है कि ये जो बिंगले है ये शादी कर रहा था जैन के साथ, तो इन और इस डर्सी नहीं चाहता था कि ये जैन के साथ शादी करे, डर्सी चाहता था कि ये मेरी बहन के साथ शादी करे, मतलब उसके दिमाग में चल रहा है prejudice, है ना। तो इसका मतलब कि ये सगाई इसी ने तुड़वाई। जैसे हमारे इधर एक नियम होता है, एक नियम तो क्या होता है हमारे इधर क्या होता है, जैसे मान लो आपके घर में, जैसे मैरिज मान लो, मेरी सगाई हुई, तो जब मेरी सगाई हुई तो हम लोग क्या करते हैं कि रिश्तेदारों में किसी को ज़्यादा बताते नहीं है, है ना। हमको ऐसा लगता है कि रिश्तेदारों में किसी को पता नहीं है, और रिश्तेदार अपनों से पहले पता रहता है उनको कि इसकी कहाँ सगाई हो रही है, लेकिन वो ऐसे रिएक्ट करते हैं जैसे कहीं शादी में मिलते हैं तो ऐसे रिएक्ट करते हैं जैसे उनको तो कुछ पता ही नहीं है, अच्छा, और बात भी नहीं करते हैं। हम इस चक्कर में कि इनको कुछ पता नहीं है ना, वो इस चक्कर में कि ये हमको पता नहीं है, लेकिन पता तो सब है हमको। ये बड़ा मज़ा आता है ज़िंदगी का। तो होता क्या है कि हम लोग रिश्तेदारों को क्यों नहीं बताते कि अरे यार ये अभी वहाँ जाके हम तुड़वा देंगे, ये कुछ भी कह देंगे, क्योंकि उनको तो सब जानकारी है अपने परिवार के बारे में, और उनको तो हम गंदे ही लगते हैं कहीं ना कहीं। मतलब जैसे मैं हूँ तो मैं जो मेरे रिश्तेदार है तो वो तो मुझे बचपन से देख रहे हैं, तो बचपन में मैंने कुछ ना कुछ ऐसा स्कूल से भागा होऊंगा, कभी फेल हो गया होऊंगा, तो वो सब उनको पता है, है ना। तो अब समय बदल चुका है, अब बात अलग है, लेकिन वो क्या करते हैं कि वो कहीं ना कहीं जाके कह नहीं दे, तो इसलिए हम छुपाते हैं। तो यहाँ पे जो एलिजाबेथ है उसके दिमाग में यूँ है कि यार मुझे ऐसा लगता है कि ये इस डर्सी ने तुड़वा दी सगाई, क्योंकि ये चाहता है कि इसकी बहन से हो जाए, जबकि वो डर्सी ने नहीं तुड़वाई थी। और इधर वो जो विकहम होता है अपने गुलशन ग्रोवर, वो इधर एलिजाबेथ को पट्टी पड़ा देता है, है ना, कि वो ऐसा आदमी है, तो उसको लगता है वास्तव में बहुत घटिया आदमी है यार। तो वो prejudice कर रही है, वो अनुमान लगा रही है बैठी बैठी। ये है इस कहानी की स्टोरी। बोलो मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो ऐसा होता है। अब देखिए एक बात बता दूं, अगर आपको ऐसा लगता है कि हम प्रैक्टिस क्वेश्चन, जैसे कई सारे लोगों के दिमाग में रहता है कि हम ऐसे प्रैक्टिस क्वेश्चन कर लेंगे, बहुत सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन करो, पर पहले इसको पढ़ के तो करो। आप पहले से अगर प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे तो क्या पता आप क्या समझेंगे क्वेश्चन में क्या लिखा है। पहले अपना देखो, अब हम लोगों ने ये जो कोर्स स्टार्ट किया है, ये हम पहले पूरा जो नॉवेल है उसको पढ़ेंगे, नॉवेल पढ़ने के बाद में नॉवेल का जो राइटर है, राइटर के बारे में पढ़ेंगे। नॉवेल का राइटर खत्म हो जाएगा तो उसके बाद वो जो नॉवेल है उसके जो कैरेक्टर है, एक एक कैरेक्टर उठाएंगे अपन, Miss Elizabeth, Mister Bennet, Mrs Bennet, Mister Collins, है ना, डर्सी, ठीक है, डर्सी की बहन, उधर और जितने भी होंगे, मिस्टर बिंगले, मिस्टर बिंगले की बहन, है ना। और आगे एक चार्ट भी आएगा, उसमें मैं पूरा ख़त्म करने के बाद आपको वो चार्ट ऐसा बता दूंगा कि आपके दिमाग में सारा फिट हो जाएगा मामला। ये जो चार्ट है इसमें जितने भी कैरेक्टर है ना, सब अपन एक एक करके डिस्कस कर लेंगे, तो आपके दिमाग से सब। उसके बाद फिर आप प्रैक्टिस करो ना, क्या दिक्कत है। अभी ज़्यादातर लोगों के हमारे पास फ़ोन आते हैं, सर हमको प्रैक्टिस क्वेश्चन चाहिए, बस हमको तो प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस करो, कोई बात नहीं, मना नहीं कर रहा हूँ, वो तो करेंगे, लेकिन पहले आपको पूरा गणित उसका क्लियर हो जाए कि भैया मिस्टर कॉलिन कौन है, है ना, किसने किसके साथ क्या करा। तो जब पूरी स्टोरी अगर आप पढ़ेंगे उसके बाद आप क्वेश्चन करेंगे तो किसी भी किताब का क्वेश्चन होगा आपसे फिर, समझ रहे ना, वो चीज़ ज़रूरी है। देखो काम करो, है ना, तो पक्का होना चाहिए, है ना। वो तीर भला किस काम का है जो तीर निशाने से चूके हैं। मतलब अगर अपन तैयारी कर रहे हैं और तैयारी कर रहे हैं और उसके बाद में फिर हाँ ठीक है, बोले ये तीर लगाना, हाँ लगेगा तो नहीं, देखूँ सही, लाओ ये लगा, मेरे को मालूम लग रहा है क्या। और एक वो होता है कि तीर लगाओ, लाओ धनुष लाओ इधर। अब ये है कॉन्फिडेंस। क्या है कॉन्फिडेंस? कि अपने को पता है कि पूरा पता है अपने को, लाओ क्वेश्चन कहाँ है, बोले कि ये यूँ लगाया, पता है कि प्रैक्टिस कर रखी, शक वो लग गया, वाह यार, समझे। तो वो तीर भला किस काम का है जो तीर निशाने से चूके। पर अगर अपन ने सब कुछ करा, स्कूलिंग भी करी हमने, english literature भी करा, है ना, कहीं से भी करा, महर्षि से भी करा या कैसे भी करके करा, प्राइवेट करा, रेगुलर करा, पैसे भी लगाए, और जब हमारी नौकरी की बात आई तो यहाँ हम ढीले में ले रहे हैं, बोले हाँ ठीक है कर लेंगे, कर लेंगे नहीं, करना पड़ेगा, ठीक है। देखिए हमने स्टार्ट किया है तो फिर अच्छा ही किया है। मैं ऐसा नहीं कि टाइम पास, मैं जितना भी आपको पढ़ाऊँगा पूरा कोर्स आपको कराएंगे, है ना, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और हाँ, ये कोर्स जो है इसका पूरा english literature जो है आपका ग्रेड 1 का, तो ग्रेड 1 का आपको पूरा कंप्लीट कोर्स मतलब 150 नंबर का पेपर के वीडियो कोर्स आपको मिलेंगे layer 3 Education के ऐप पर, ठीक है। Layer 3 Education उसके ऐप पर आपको पूरे मिलेंगे और मैं कोशिश करूंगा कि आपको बेहतरीन से बेहतरीन पूरा डिटेल में बताऊं ताकि कुछ भी आ जाए तो आप कर लो। तो ये layer 3 Education का ऐप आप डाउनलोड कर लेना, वहाँ पे आपको ग्रेड 1 का पूरा 150 नंबर का बाल विकास, आपका जो 50 नंबर का कॉमन पेपर है ना, गणित, रीजनिंग, किसी भी चीज़ को छोड़ना नहीं है, यूँ नहीं कि गणित तो 5 नंबर की आ रही है, उसको भी करेंगे अपन, ठीक है।
इसके बाद इंग्लिश ग्रामर, english literature सारा अपन उसमें कवर करेंगे। english literature वैसे भी आपका ज़्यादा नहीं है, लेकिन अगर आप करना शुरू कर देंगे तो आपका क्विकली हो जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा आपको कंप्लीट कोर्स जो है layer 3 Education के ऐप पर प्रोवाइड हो रहा है, आप वहाँ पे जाके डाउनलोड करें। अगर किसी को कोई परेशानी आती है 9977651282 इस नंबर पर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं अगर कोई परेशानी आती है कोर्स बाय करने में तो, ठीक है। तो ये पूरा आपको वहाँ पर मिलेगा, जिसमें पूरा बेसिक से ग्रामर भी रहेगा, मैं ही पढ़ाऊँगा शानदार तरीके से। आप वीडियो देख सकते हैं यूट्यूब पे अगर आप नए हैं तो। और इसके बाद आपका बाल विकास का भी रहेगा, अलग टीचर रहेंगे, गणित का भी रहेगा, हिंदी भी रहेगा, पूरा कंप्लीट 150 नंबर का, आपको कहीं कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ाते हैं गाड़ी को अब। और ये सारी PDF आपको उसमें मिलेगी, है ना। अब देखिए, अब यहाँ पर क्या होता है कि कहाँ थे अपन, बहुत आगे आ गए, हाँ ये तो हो गया था। चलो अब इसके बाद देखो, अब इसके बाद ऐसा हुआ कि इन the spring, अब क्या होता है कि बारिश का मौसम रहता है, है ना। Elizabeth visits Charlotte and Mister Collins in Kent. अब वहाँ पे क्या होता है कि जो एलिजाबेथ होती है वो कहाँ पे जाती है, वो मिस्टर कॉलिंस के घर जाती है केंट में, ठीक है। Elizabeth and her host are invited to Rosings Park. वहाँ पे रोजिंग पार्क जहाँ पर एलिजाबेथ को बुलाया जाता है, जो कि लेडी कैथरीन्स होम होता है। मतलब मैं आपको समझाता हूँ, लेडी कैथरीन के घर पे एक पार्टी चलती है केंट में, जहाँ पर एलिजाबेथ भी जाती है, ठीक है। और वहाँ पे मिस्टर कॉलिंस भी होते हैं, है ना। अब Mister Darcy and his cousin Colonel Fitzwilliam, अब एक मिस्टर डर्सी के जो कज़िन होते हैं जिनका नाम होता है कर्नल फिट्स विलियम, है ना, ये भी वहाँ पर मौजूद होते हैं। Are also visiting Rosings Park. Rosings Park में पार्टी चल रही होती है। ये पार्टी किसकी तरफ से होती है, लेडी कैथरीन की तरफ से, जो कि मिस्टर डर्सी की आंटी होती है, है ना। और वहाँ पर जो है एलिजाबेथ जो होती है वो भी वहाँ पे आती है, और उसकी एक सहेली होती है, है ना, उसकी सहेली चार्लोट। ये किसकी सहेली होती है, एलिजाबेथ की, है ना। अब ये चार्लोट कौन है, मिस्टर कॉलिंस। आपको याद हो तो जो मिस्टर कॉलिंस होता है वो प्रपोज करता है एलिजाबेथ को, लेकिन एलिजाबेथ मना कर देती है। फिर वो प्रपोज करता है चार्लोट, ये इसकी सहेली होती है, किसकी, एलिजाबेथ की। और ये इसको तो यूँ के वह पैसे वाला है ना, कर लो शादी फिर ही हो जाएंगे, तो ये शादी कर लेती है इससे, और शादी करने के बाद में जो है ये पति पत्नी हो जाते हैं दोनों, समझ गए ना आप। तो वहाँ पे आती है एलिजाबेथ, ठीक है, ये सब लोग होते हैं वहाँ पर। Fitzwilliam tells Elizabeth how Mr. Darcy recently saved a friend, Percival Bingley. मतलब वो जो कर्नल फिट्स विलियम जो कि इसके कज़िन होते हैं डर्सी के, वो एलिजाबेथ को वहाँ पे बातचीत चलती है तो वो बताते हैं कि यार मिस्टर बिंगले का जो फ्रेंड था उसको किस तरीके से डर्सी ने बचाया, डर्सी बहुत अच्छा व्यवस्थित आदमी है। फिर इसके दिमाग में यार वो कह रहा था अपने गुलशन ग्रोवर विकहैम कि यार ये तो गंदा आदमी है, ये कह रहा है कि बढ़िया आदमी है। तो वो फिर कहीं ना कहीं वहाँ पे समझ जाती है कि यार वो पूरी बात बताते हैं उसको कि यार वो जो डर्सी ने है ना मना नहीं करा था तुम्हारी बहन से शादी करने के लिए, ऐसा करके वो, हालांकि वो तो आगे डर्सी बताएगा। Elizabeth realized that the prevented engagement was to Jane. Mr. Darcy proposed to Elizabeth, declaring his love for her despite her low social connection. She is shocked. मतलब कि वो बताती है कि वहाँ पे ऐसा कुछ डर्सी ने नहीं किया था जो मेरे दिमाग में चल रहा था, तो वो वहाँ पे शॉक्ड हो जाती है। As she was unaware of Mr. Darcy's interest and rejects him angrily, saying that he is the last person she would ever marry and that she could never love a man who cause her sister such unhappiness. वो जब वहाँ पे क्या होता है कि मिस्टर डर्सी जो होते हैं वो प्रपोज कर देते हैं एलिजाबेथ को, क्योंकि उनका प्रेम उनके प्रति बढ़ जाता है। तो एलिजाबेथ उस समय मना कर देती है, बोले कि मैं ऐसे आदमी से शादी नहीं करूंगी जो मेरी बहन को जो है दुख में डाल दे। मतलब मेरी बहन की शादी वहाँ हो रही थी बढ़िया मिस्टर बिंगले के साथ, जो तुमने तोड़वा दी है ना, अब न तुम मेरे को कह रहे हो कि मैं के I love you, ऐसा थोड़ी चलता है, मैं पागल हूँ क्या, मैं तो नहीं कर रही, ऐसा वो मना कर देती है उसको, है ना। फिर क्या होता है, she further accuse him of treating Wickham injustice. Mister और फिर एक और ये भी बताती है, मतलब ये जो मैं आपको बीच में बता रहा था ना कि वो अपने क्या नाम कर्नल फिट्ज विलियम, वो उससे थोड़ा बहुत बात करते हैं, केवल इतना ही बताते हैं वो कि कैसे उन्होंने बिंगले के दोस्त को बचाया। लेकिन उसके बाद फिर मुलाकात होती है वहीं पे डर्सी की और एलिजाबेथ की। अब इन दोनों के बीच स्टोरी चल रही होती है कि जो डर्सी होते हैं उनको कहीं ना कहीं प्रेम बढ़ जाता है, क्योंकि बीच में क्या हुआ था कि वो जो जैन थी है ना, वो कहीं गई थी तो वहाँ पे बारिश में उसे रुकना पड़ा था, है ना, तो वहाँ पे भी इनकी थोड़ी बहुत मुलाकात होती है। तो अब यहाँ पे क्या होता है कि डर्सी जब उसको प्रपोज करते हैं तो वो यूँ बोलती है कि तुमने एक तो मेरी बहन को दुख में डाल दिया, उसकी बेचारी की दिक्कत कर दी, दूसरी तुमने वो जो अपने वो था विखेम था, है ना, उस विखेम के भी साथ ऐसा करा, है ना, बेचारे को उसको तुमने जो है नौकरी से निकाल दिया और उसके साथ भी ऐसा करा। तो फिर क्या होता है कि Mister Darcy brags about his success in separating Bingley and Jane and sarcastically dismiss the accusation regarding Wickham without addressing it. उसके बाद में वो जो डर्सी होता है उसको पूरा डिटेल समझाता है कि वो जो तुम जिसकी कह रहे हो ना विखेम गुलशन ग्रोवर, वो मेरी बहन के साथ भाग गया था, तो इसलिए मैंने उसको नौकरी से निकाल दिया था, है ना, और उसने मेरे साथ अच्छा नहीं किया था, उसके पिताजी के साथ भी अच्छा नहीं किया था, तो वो सब डिटेल उसको बताता है, ठीक है। तो ऐसा ऐसा उसके साथ में होता है। आगे आगे क्या होता है कि मंथ्स लेटर, महीनों बीत जाते हैं। Elizabeth accompanies the Gardiners on a tour of Derbyshire. They visit Pemberley, Darcy's estate. उसके बाद में फिर जो होता है वो पेम्बरली में वो जाती है, कौन, एलिजाबेथ जाती है, वो वहाँ पे विजिट करती है, है ना, जो कि डर्सी की जगह होती है, है ना, Derbyshire. When Mr Darcy returns unexpectedly, he is exceedingly gracious with Elizabeth and the Gardiners. वो उसके गार्डिनर्स के साथ जब वहाँ पे जाती है एलिजाबेथ डर्सी के वहाँ पे, तो वो उनकी अच्छे से सेवा करता है। कौन? मिस्टर डर्सी, है ना। और इसके पहले जो मिस्टर डर्सी होता है वो उसको एक लेटर भी देता है और वो बताता है पूरा डिटेल कि भैया मैंने ऐसा ऐसा नहीं करा था, है ना। उसके बाद फिर अगली बार फिर मुलाकात होती है एक और बात। Elizabeth is surprised by Darcy's behaviour and grows fond of him. उसके बाद जो एलिजाबेथ होती है वो जो डर्सी का बिहेवियर चेंज हो जाता है, बोले यार पहला इतना घमंडी था, अब बढ़िया सेवा कर रहा है ये, तो वो सरप्राइज हो जाती है, बोले यार ये सही आदमी है यार, देखिए मुझे ऐसा लगता है। इसके बाद क्या होता है कि she receives news that her sister Lydia has run off with Wickham. अब फिर इतनी देर में खबर भी आ जाती है उधर से, बोले कि हाँ क्या हो गया, अरे कुछ नहीं, वो जो लीडिया नहीं है अपनी छोटी छोटी जिसको घर वालों ने बहुत माथे सर चढ़ा रखा है, हाँ हाँ, बोले वो विकैम के साथ भाग गई। तो ये खबर मिलती है किसको, एलिजाबेथ को। अच्छा भाग गई वो, बोले हाँ। आपको ये कैरेक्टर अगर मैं बीच बीच में जो नाम ले रहा हूँ, ये कैरेक्टर अगर समझ में नहीं आ रहे होंगे ना, चिंता मत करना, आगे जो मैं टेबल बताऊंगा ना पूरा डिटेल में समझ में आ जाएगा। अब क्या होता है कि she visits the family and tells Elizabeth that Mr Darcy was at her wedding, और though Mr Darcy had sworn everyone involved to secrecy, Mr Gardiner now feels obliged to inform Elizabeth that he secured the match at great expense the trouble to himself. देखो क्या होता है कि वो जो है अपने लीडिया, वो विकैम के साथ में भाग जाती है, लेकिन विकैम उसके साथ फिर रहने से मना कर देता है। क्यों? क्योंकि वो चाहता है कि मुझे कुछ पैसे मिले, है ना। तो पैसे मिले तो अब वो वहाँ पे कोई उसको पैसे दे देता है, तो कोई उसको पैसे दे देता है तो फिर पता चलता है कि यार पैसे किसने दिए। फिर पैसे देता है, उसके साथ रहने को तैयार हो जाता है। बोले कि ये उसकी लाइफ किसने सेट करी अपने जैन की, क्योंकि तो बिगड़ गई थी, वो तो भाग गया था वो गुलशन ग्रोवर, तो फिर ये पैसे किसने दिए? बोले पैसे दिए अपने मिस्टर डर्सी ने। अच्छा, ये बात एलिजाबेथ को पता चलती है। अब गाना शुरू होता है, कौन सा, कि अब प्रेम उमड़ता है अंदर से, अब है नींद किसे, अब है चैन कहाँ, है ना। तो ऐसा होता है। फिर धीरे धीरे प्यार बढ़ता है। पहले पहले गाना अलग चल रहे थे। पहले जब वो पार्टी में मिले थे जहाँ पे वो एलिजाबेथ को पता लगता है कि यार इसने मेरी बहन के साथ ऐसा करा, है ना, तो वहाँ पे चीज़ अलग चलती है, है ना। वहाँ पे गाना अलग चलता है। वहाँ पे कौन सा चलता है, बोले वो कि कोई क्या पहचाने जिसका गम वो ही जाने, है ना, बेगाने हुए अपने और अपने हुए बेगाने। तो ये ऐसा मामला रहता है, समझ गए। तो कहने का मतलब ये है कि अब उसके मन में प्रेम बढ़ता है, बोले यार डर्सी अच्छा आदमी है यार, उसने पैसे उसको दे दिए, वो पैसे चाहिए थे उसको, और क्योंकि उसके पास पैसे थे और ये गरीब थे, तो क्या यार उसकी लाइफ बचा ली उसने, चलो मतलब सही आदमी है वो। अब क्या होता है कि Mister Bingley and Mrs Darcy return to Netherfield. उसके बाद जो मिस्टर बिंगले होते हैं और जो मिस्टर डर्सी दोनों फिर नेदरफील्ड वापस आते हैं। जेन एक्सेप्ट्स, जेन जो होती है वो मिस्टर बिंगले को के प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेती है क्योंकि उसने शादी तो नहीं की होती है। फिर वो आते हैं और वो उसको प्रपोज करते हैं मिस्टर बिंगले जेन को, बोले कि क्या तुम मेरे साथ शादी करोगी? बोले हाँ करेंगे। ऐसे करके वो शादी कर लेते हैं। इधर जो लेडी कैथरीन होती है, having heard rumours that Elizabeth intends to marry Mister Darcy, फिर उसको एक और र्यूमर पता चलता है, बोले कि जो मिस्टर डर्सी है उन्होंने भी एलिजाबेथ ने भी हाँ कर दी। और वाह यार, तो ये दो ही जने बढ़िया, ये देखो हैप्पी हैप्पी एंडिंग करनी पड़ती है, है ना। फिर क्या होता है कि Darcy visits her and demands she promises never to accept Mister Darcy's proposal, है ना। As she and Darcy's late mother had already planned his marriage to the daughter Annie, Elizabeth refuses and asks the outraged Lady Catherine to leave. Darcy, heartened by his aunt's indignant relying of Elizabeth's response, again proposed to her and she accepted. मतलब कि फाइनली यही होता है कि जो मिस्टर डर्सी होते हैं वो और एलिजाबेथ दोनों साथ में हो जाते हैं, और इधर जो मिस्टर बिंगले और जो बड़ी बेटी है जेन, वो दोनों भी साथ में हो जाते हैं। और ऐसे करके, और ये वही demands she promise that never to accept Mister Darcy's proposal. तो ये वही कि ऐसा ऐसा हुआ था पहले, लेकिन अब मेरा मन परिवर्तित हो गया है और अब मैं इनके प्रति मुझे अच्छा लगता है, और ऐसा ऐसा करके। बोलो कहानी कैसी लगी। अब देखिए अगले वीडियो में मैं आपको पूरा ये बताऊंगा चार्ट, जिससे आपको ये पता चले कि एलिजाबेथ बेनेट कौन है, है ना, इनके माता पिता कौन है, इधर ये मिस्टर फिलिप्स कौन है, एडवर्ड गार्डनर कौन है, है ना, और लीडिया बेनेट कौन थी, जॉर्ज विकहम कौन था, ये सब इसको अगले एक पूरे वीडियो में इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद है। अच्छा, जो लोग नए हैं जिनको पता नहीं है, तो ये क्लास आपकी कहाँ पर चल रही है, layer 3 Education के ऐप पर आपको मिलेगी कंप्लीट, ठीक है, grade 1 के लिए। ये PDF भी आपको वहाँ पे मिल जाएगी, है ना, PDF भी आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। जैसे ये जो पूरी PDF है ना, ये आप layer 3 Education के ऐप को डाउनलोड करें, वहाँ पे आपको पूरा एक कोर्स बना हुआ है, वो आप ले लीजिएगा, वो मिल जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद है। अगर किसी को कोई परेशानी आती है तो वो मुझे 9977651282 पे कॉल करें। अभी इसमें एक और वीडियो बनेगा जिसमें हम इसको डिस्कस करेंगे, उसके बाद इसमें एक और वीडियो बनेगा जिसमें हम एक एक कैरेक्टर को भी डिस्कस करेंगे, ताकि ये आपका पक्का काम हो जाएगा, और फिर हम क्वेश्चंस भी कर लेंगे, तो ये और पक्का काम हो जाएगा, ठीक है। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।